So hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पुदीने की बहुत ही टेस्टी और चटपटी चटनी की रेसिपी। इसे आप फटाफट से कभी भी बना सकते हैं और इसे बनाने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं है। आप पाँच से सात मिनट में इसे बना के रेडी कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं चटनी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो यहाँ पे मैंने फ्रेश पुदीना ले लिया है, इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था। और हम यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले लेंगे, जीरा ले लेंगे हम आधा चम्मच, नींबू का रस ले लेंगे, हरी मिर्च ले लेंगे चार। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो हरी मिर्च थोड़ी ज़्यादा ले लें। और अदरक लहसुन ले लेंगे हम, टमाटर ले लेंगे। मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ का टमाटर यूज़ किया है। तो पुदीने की चटनी बनाने के लिए हमें और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, हम इन चीज़ों से ही चटनी बना लेंगे। तो चलिए फटाफट से शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं लूँगी जार। जार में मैं डाल दूँगी यहाँ पे पुदीना, साथ ही हम इसमें डाल लेंगे टमाटर, हरी मिर्च डाल लेंगे, लहसुन अदरक डाल लेंगे। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी जीरा जो हमने लिया था। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डाल लेंगे और लास्ट में मैं डाल दूँगी यहाँ पे नींबू का रस। और हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके और ढक्कन बंद कर लेंगे और चटनी को हम अच्छे से पीस लेंगे यहाँ पे। और ये लीजिए चटनी बिल्कुल रेडी है। तो हम फटाफट से इसे एक बाउल में सर्व कर लेंगे। तो ये लीजिए चटपटी और मज़ेदार पुदीने की चटनी बनके रेडी है। इस चटनी का टेस्ट खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ या फिर दाल चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं और आप इसे फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो आप एक बार इस रेसिपी को बनाकर ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और कमेंट में ज़रूर बताएं ये रेसिपी आपको कैसी लगी।